रियान पराग जोफरा आर्चर हमने देखा कोल गता में रॉयल रंबल कैस्टरॉल एक्टिव प्रेजेंट्स हैश्टेग आकाश्वानी पाउट बैट टोटल वाटर्प्रूफिंग एक्सपर्ट डॉक्टर फिक्सिट क्या मुकाबला था ये बहुत सा तौज जीतार राजिस्थान ने और राजिस्थान थोड़ी सी वीकेंड थी क्योंकि जॉस पटलर नहीं है स्टोक्स का परफॉर्मिस उतना अच्छा नहीं खैरियन का मुकाबला भी आकरी जोफरार चर्का भी मुकाबला आकरी इन्होंने ओशीन फॉर्मस को खिलाया खिलाया वरुन नैरन को काभी बदलावों के साथ उतरी है टीम बैटिंग लगी शायद थोड़ी सी कमजोर है ल जिरुवात में जटके थे 10 वर में 49 पे थोड़ा सा अटक रहा था थोड़ा सा भटक रहा था कोल का था फिर वहां मिले दिनेश कार्थि कार्थि की कमाल की बारी मतलब हम कहते हैं कि कप्तान चल पड़े सीना तान तो आधी चीज़े हो जाती हैं आसान और वही काम कर दिख खाया और जो एक श्रेस गोपाल का ओवर था जो एक छक्का लगाया ग्यारवे ओर में उसके बाद उसी ओर में तीन और चौके लगे और उसके बाद भी चौकों की जड़ी सी लग गई अंत में जाके 175 तक पहुने 200 तक पहुंचाया टीम को इसमें से 97 बनाए एक खिलारी 97 नाबाद कई बारों कहते हैं वो जो अनबीटन 90 होते हैं वो सौ से ज्यादा महत्वपून होते हैं लेकिन नॉट टुनाइट नॉट फॉर दिनेशकार दे कि ये मैच में फिर बदलाव आना था जब सामने की तरफ की बारी आई चेस करने की तो क्या एकदम सूपर सॉनिक स्पीड में तैयारी शुरुवात की संजू सैंसन साथ मर्जिंग के रहाने रहाने तो खेली बड़ा अच्छा रहे हैं और उन्होंने एक चोटी सी बारी थी लेकिन जादगार पारी की effective पारी थी संजू सैंसन इनको कोई आउट करता नहीं खुदी आउट हो जाते हैं बहुत बार सुनें असाम का यह लड़का है 17 साल का छोटा सा लड़का लेकिन क्या बैटिंग करता है इसका temperament एक तम टॉप क्लास है बोलिंग में आम शूर ही इल इंप्रूफ फर्स क्लास प्रिकेट तो सिर्फ चारी मैच केला है थोड़ी सी लिमिटेट हो वो इस प्रिक आरचन कमाल का ये भी तीर अंदाज है इनके तरकश में ये वाले तीर भी थे ये पता नहीं था क्योंकि अंत में पहले चौका फिर चुका मैच जिताकर ये खिला रही गया तो ये भी इनका आखरी मुकाबला था और आखरी मुकाबला यादगार बना गया या कहते हो जो होती है ना वो आपके साथ हमीशा रहती है तो जोपरा को अभी हम या कहें राजिस्तान रोयल्स रिमेंबर करेगा एज एप्सुलूट मैच विनर इसके बाद रहा मिस्स करेगा बदें तैस स्टोरी ऑफ राजिस्तान रोयल्स मेरी प्रेडिक्शन भी खराब मेरे मतब दि है क्योंकि अब आप सोलांकों तक नहीं पहुंच राएंगे राजिस्तान रोयल्स स्टिल टेक्निकली मैथमेटिकली अलाइफ और अब वो नंबर साथ पर चले गए आर्सी भी चले गए वापिस नंबर आठ बात करते हैं जो इस टॉर्नमेंट का हेवी वेट अनकाउंटर चन्नेई सुबर किंग्स के सामने मूंबा इंडियन चैन के सामने रो multiplied शर्मा है तो एक तरव अगर ड्वें बिरावो होंगे तो सामने कायरन पोलाड भी होंगी अगर एक तरव दीपक चाहर होंगे तो सामने जस्पीर भूम रा भी होंगे एक तरव अगर हब बजन सिंग होंगे तो सामने कुणनाल पंडे आओंगे इम्राथ ताहिर के सामने राहूल चाहर इतनी सारी यहां पर राइवल्रीज है ना कि दिल खुश होने वाल है बट चैपॉक चैन्नाई के मैदान से क्या कर सकते हैं उभी बहुत सारी स्पिन तॉस का महत वो जोनी तॉस हारते नहीं है अगर एक और तॉस जीद गे ना तो फिर यह मुकाबला चला जाएगा एक बार फिर चन्नाई के पक्ष में कैस्ट्रोल अक्टिव मैच प्रोटेक्टर मैं किसको सोच रहा हूं बन सकते हैं I am going with a slightly unpopular choice मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि अच्छा करेंगे यह spinning pitch लएगी और इसके उपर यह बहतर खेलेंगे और बुंबई से तो यह पहले खेलते भी थे तो उनसे पुराना रिष्टा हो सकता है मैच कौन जीट सकता है I am going with the home side चैन्नाई चैन्नाई सूपर किंगे इस team में बहुत सारे kicks तो यह मेरी मैच की prediction भी रही और उमीद करते हैं कि मैच होगा एक्टम फ्राइडे ब्लॉक पस्टा अगर आप घर बना रहे तो आपको क्या करना है आप तो शौटकट नहीं लेने हैं बहुत जैसे हमारे जो अच्छे प्लेरिजम हो नहीं लेते न उसी प्रकार डॉक्टर फिक्सेट लगाए अपना waterproofing धंसे करवाए उसकी सारी डीटेस इस पोस्ट में आपको मिल जाएगा जाते जाते एक और काम घंटी बजा दिए शाड़े छे लाग पर हम पहुंच चुके हैं अब हमारा अगला जो पढ़ाव हो है साथ लाग साथ लाग सब्सक्राइबर येस अट्स वह वांट टो बी कम आन गाईज लेट्स गो देर चुगेदा